अपने शासन काल में इंदरा गांधी ने एक बात कई थी जो इस वक्त कि केरला के स्थिती को साफ साब बता रही थी उन्होंने कहा था कि वो अपसे चावल तब तक नहीं खाएंगी जब तक कि केरल में चावल की डिवान पूरे नहीं होती ये स्टीट्मेंट अपने आप में खास इसलिए था क्योंकि केरल में लोगों के खाने के लिए चावल सबसे जरूरी होता है और इंदरा गांधी का ये खथन बता रहा था कि उनके शासन काल में केरल के लोगों के पास खाने को चावल नहीं है तो दोस्तों आपको बताएं कि ये बाद उस समय के केरल पर पूरी तरह से लागो होती थी आजादी के दो दशिकों के बाद वही केरल के स्थिती ऐसी थी कि दुनिया की बड़ी मैगजीनों में यहां की खरीबी और भुगमरी के बारे में बहुत सीरियसनेस के साथ लिखा जा रहा था और उस समय ठक ऐसा कहा जाता था कि केरल भारत का सबसे खंजोर और घरीब राज्य है लेकिन आज की तस्वीर देखें तो शायद इंद्रा गांधी जी स्वर्ग में भी इस समय चावली खा रहे हूंगी क्यूंकि वही केरल आज भारत के सबसे डिवेलप राज्यों में से एक है तो आगर ऐसा क्या हुआ कि केरल ने इस दोड में खुद को सबसे आगे लाकर खड़ा कर दिया आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं तो बने रही हमारे साथ वीडियो के अंतर रबड, नारियल और मचली के लिए केरल पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है जहां समुद्री किनारा भी है तो फ्रेश वाटर के सबसे अच्छे रिसोर्स भी है प्रकृती की दी हुई हर्याली और रिसोर्स के दम पर आज केरल भारत के सबसे स्वच्छ राज्य में से भी एक है नीती आयोग ने 2019 में एक रिपोर्ट जारी की थी जिसके तहत केरला ने खरीबी, भुकमरी, एजुकेशन, क्लीन वाटर, रिनेयबल इनरजी, जेंडर एक्वालिटी जैसी 17 चीजों में खुद को ऐसा मैनेज किया है कि सरकार की तरफ से 75 पॉइंट्स के साथ कैरला को इस रिपोर्ट में भारत का सबसे पहतरीन राज्य मारा गया आज कैरला में खरीब 96 प्रतिशत से ज़्यादा लोग साक्षन है तो ही जेंडर एक्वालिटी में भी कैरला में 1000 पुरुषों पर 1048 महिलाओं का पाया जाना सराहनी है लेकिन ये सब हुआ 1980 के बाद आप मैंसे बहुत से लोग कहेंगी कि कैरला आज इस लिस्ट में टॉप पर इसलिए है क्योंकि उसने समय रहते अपने एजुकेशन और हेल्फ पर बहुत ज़्यादा पैसा लगा है तो दोस्तों ये बात सच भी है क्योंकि जब 1956 में कैरला राज इपना और 1957 में कैरला की कम्विनिस्ट कवर्मेंट पहली बार सत्ता में आई तो उन्होंने सबसे ज्यादा एजुकेशन सिस्टम पर जोर देने के लिए एक नया बिल पास किया जिसके तहत उन्होंने बहुत सारे स्कूल तो बनाई ही लेकिन साथ ही प्राइविट स्कूल जिनकी हालत बहुत खराब हो चुकी थी उन्हें भी अपने साथ मिलाकर उनके टीचर्स की सेलरी बढ़ा दी इस एक स्टेप ने ये दिखा दिया कि गवर्मेंट के पास भले ज्यादा पैसे नहीं है लेकिन वो तब भी राज्य के लोगों की बेसिक अधिकारों को पूरा करेंगे जिसकी वज़े से वहां के टीचर्स अपने काम को और मैनस से करने लगे साथ ही कैरला के बनने के साथ ही जो बदलाव हुए उसमें सबसे बड़ा बदलाव ये था कि वहां का सो कॉल्ड लोवर कास्ट सेक्शन भारत के दूसरे राज्यों की तरह शिक्षा से वंचित नहीं रहा क्योंकि इसी दौर मैं कैरला में ईसाई मिशिनरियों का बोल वाला था जिसके तहस ज्यादा तर लोवर कास्ट की लोग ईसाई धर में कनवर्ट हो गए जिसके बाद उनकी शिक्षा की जिम्मेदारी को पूरी तरह से इन मिशिनरियों ने उठा लिया और सरकार को भी इनके लिए नए स्कूल नहीं खोलने पड़े उन्होंने इसी मिशिनरियों को ही सुपर्ट करके उनकी एजुकेशन सिस्टम को भी सुधारा जिससे की गरीब और तथाकतित छोटी जाती के लोगों तक भी शिक्षा पहुँच सकी और यही आज के कैरला के मॉडल का बेस बना इसके बाद अगर हेल्थ की बात करें तो उस मामले में भी कैरला की सरकार ने नए तोर तरीक हो और हेल्थ इंफ्रस्ट्रक्चर को मजबूत बनाने के लिए बहुत इन्वेस्टमेंट किया यही कारण है कि इस दौर में कैरला की नर्सेस देश में सबसे बहुतरीन मेडिकल सेवा देने के लिए पैचानी जाने लगी कम्यूनिस्ट कवर्मेंट का कैरला को फायदा यह हुआ कि उन्होंने बिना किसी कास्ट या क्लास के फेवर को थ्यान में रखे पूरे राजी के विकास पर खुद को फोकस किया है अविन दोनों इन्वेस्टमेंट का फायदा कैरला को आगे चल कर कैसे हुआ वो समझते है 80-90 के दौर में जहां कैरला की प्रतिविक्ति आए भारत की एवरिज प्रतिविक्ति आए इससे 20 प्रतिशत कम थी 90-2000 के बीच कैरला में आख़ा भारत के प्रतिविक्ति आए के बराबर हो गया लेकिन हैरानी तब हुई जब इसी कैरला ने 2017 में इस आख़े में खुद को ऐसे रखा कि कैरला की प्रतिवेक्तियाए, पूरे भारत की एबरिज प्रतिवेक्तियाए से 60 प्रतिशत ज्यादा हो गई इस ग्रोथ के पीछे का कारण बिल्कुल साव था पहला कैरला में डुमेस्टिक डिमांड का बढ़ना और दूसरा था कैरला का शिक्षा और स्वास्ति जैसे चीजों में इन्वेस्ट करना डुमेस्टिक डिमांड को अगर और से समझें तो इसका मतलब ये हुआ कि कैरला का अग्रिकल्चर इतना बेतरीन हो गया कि वह पूरी दुनिया में कोकोनट और रबर जैसे महेंगे गुड्स को बेच कर अमीर होने लगा साथ ही कैरला में मजदूरों को भारत के दूसरे राज्यों से अरीब दोगरा मजदूरी मिलती है जिस कारण यहां के मजदूरों की आए भी बाकी राज्यों के लोगों से ज्यादा है जिससे वो अपने राज्यों में ही उपजने वाली चीजों को ज्यादा कंज्यूम कर पाते हैं इसी कारण डॉमेस्टिक डिमांड बढ़ने लगी लेकिन अब अगर देखें कि शिक्षा में किये गए इन्वेस्टमिंट का इस ग्रोथ में क्या फाइदा हुआ तो हमें 1980 का वो दोर याद करना पड़ेगा जब अरब के देशों में अचानक अमीरी आने के नाते उनके पास काम करने के लिए लोगों की डिमांड बढ़ गई थी चुकि कैरला से अरब के देशों में जाना उसके तेहास का इससारा है इसलिए 1980 आते कैरला के पड़े लिखे लोग उन देशों में जाकर काम करने लगे थी जा उन एच्छी खासी सेलरी दी जाना वे जिसका कुछ हिस्सा जब वो अपने लोगों को भेजते हैं तो उसकी कैरला में ज्यादा वैल्ली होती जिससे कि लोगों के पास पैसों की कमी खत्म होती इसके अलाबा अभी कैरला में किये गए कामों में जो सबसे ज्यादा ध्याद देने वाली बात है वो ये है कि कैरला का 47 प्रतिशत इलाका आज अबनाइजड हो चुका है जो कि बाकी भारत से खरीब 10 प्रतिशत ज्यादा है अब अगर फ्यूचरिस्टिक थिंकिंग की बात करें तो टेक्नोलोजी के मामले में लेकर भी शुरुवात से काफी ओपन रहा है जो उसकी तरक्की का एक और एहम कारण है हाला कि सारी लिस्ट में टॉप करने के बावजूद इस सदी के तीसरे दशिक में प्रवेश करते ही कैरला की कुछ चिंताएं भी जरूर बढ़ गई है जिसमें घटी पपुलेशन ग्रोथ रेट एक बड़ी चिंता है क्योंकि आज कैरला में साथ वर्ष से ज्यादा उमर के लोगों की संख्या ज्यादा हो गई है पूरे भारत में जहाँ पपुलेशन ग्रोथ रेट सेवनटीन परसंट के खरीब है तो है कैरला में रेट मातर चार प्रतिशत के आसपास ही है जिसका असर उन्हें आने वाले 20 सालों में देखने को मिलेगा क्योंकि जब राज्यों में बुजर्गों की संख्या ज्यादा हो जाएगी तो सरकार को ज्यादा पैंशन देनी पड़ेगी जिससे की गवर्मेंट पर दबाव आएगा साथ ही मेन पावर भी घड़ जाएगा जिससे की जो प्रडेक्शन और लेबर अभी कैरला में आगे नहीं होगे जिसकी वज़े से प्रतिव्यक्ति आये में फिर से कमी आएगी इसके अलावा कैरला ने अपने विकास में एक और गलती ही जो कि उसका हरजाना भी कैरला कोई भुगत ना पढ़ सकता है कैरला ने एंट्रपरिनियोर और बाहरी इंवेस्टमेंट में इतना ध्यान नहीं दिया जिस कारण अने वाले समय में बढ़ सकता है क्योंकि कोविट की वज़े से बाहर के देशों से चप से लोग कैरल वापस आये हैं उनके साथ ये समस्याभी साथ ही आए हर कैरल हर मुवमेंट पर अपने को लगातार बेतर बनाता है इसलिए हम यह आशा कर सकते हैं कि इस आने वाली परिस्थिती के लिए भी कैरल के बास कोई बढ़िया उपाए ज़रूर होगा इतनी तरक्की के साथ एक बात कैरला के लिए और एड़ कर देनी चाहिए किस समय कैरला ही वो एक परदेश है जहां से भारत की सबसे बेतरी इन फिल्म डस्ट्री भी काम कर रही है जिसको मिलने वाली अंतर राष्ट्रिय सराहना के कारणा जिसकी लोग प्रियता भी पूरी दुनिया बे बढ़ती जा रही है इसलिए आप परसनल लेवल पर कैरला से कुछ सीखे ना सीखे लेकिन उनकी फिल्में जरूर देखे आपका कैरला के बारे में क्या मत है